घुमा फिरा के बात कहाँ आएगी बेरोजगारी? कौन बेरोजगार है? मुझे तो नहीं लगता कोई बेरोजगार है।
Berozgari है, बेरोजगारी है।
दोस्तों, खुद को हिंदू शेरनी बताने वाली ये लड़की मुसलमानों से नफ़रत में इस तरह अंधी हो चुकी है, कुछ दिखाई नहीं देता है। इसीलिए इसको भी आप लोगों को भी मैं दिखाने वाला हूँ स्क्रीन पर कि बेरोज़गारी है या नहीं है, किस तरह से बेरोज़गारी है, बेरोज़गारी के कारण किस तरह से एक हिंदू बच्ची को, ग्यारह साल की बच्ची को चालीस साल का पांडा उठा कर ले गया, शादी कर ली। और एक ख़बर आप लोगों को दिखाऊँगा, सब कुछ एक तरफ से दिखाऊँगा। खबर दिखाऊंगा, एक कल्लू नाम का एक हिंदू जो बेरोज़गार था, बैंक से पैंतीस लाख रुपया लोन लिया था। उस लोन को माफ़ कराने के चक्कर में Ek Muslim Salman को ख़त्म कर दिया। खुद को, यानी कल्लू खुद को मुर्दा साबित करने के लिए, साबित करके बैंक का जो लोन था उस लोन को माफ़ कराने के चक्कर में अपने दोस्त मोहम्मद सलमान को ख़त्म कर दिया। एक तरफ से स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाऊंगा, देखिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा, ऐसे लोगों तक पहुंचाइएगा। ये लड़की कहती है कि बेरोज़गार है ही नहीं। आइए एक तरफ से आप लोगों को दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं दिखाऊंगा ग्यारह साल की बच्ची, आप देख सकते हैं, गरीब लाचार परिवार, पांडे से कर्ज लिया था, कर्ज नहीं चुका पाई। इस बच्ची की माँ कर्ज नहीं चुका पाई क्योंकि बेरोज़गार थी। तब इस पांडे ने, चालीस साल का पांडे, इस बच्ची को उठाकर अपने घर ले गया। घर ले जाने के बाद मांग में सिंदूर भर दिया, शादी कर ली। क्यों? बेरोज़गारी के कारण। लेकिन ये कहती है कि बेरोज़गारी है ही नहीं। अब आइए जो मेन खबर है, जो बड़ी खबर है उस तरफ देखिए। ये है कल्लू, नाम कल्लू है, हिंदू है। इसने बैंक से पैंतीस लाख रुपया लोन लिया था और पच्चीस लाख का बीमा भी करा रखा था। तो पैंतीस लाख माफ़ कराकर जो बीमा था पच्चीस लाख रुपए, वो हासिल करने के लिए, बैंक को चूना लगाने के लिए, ख़ुद को मुर्दा साबित करने के लिए अपने दोस्त का इस्तेमाल किया। इसका दोस्त, जिगरी दोस्त मोहम्मद सलमान था। इनके घर वाले और ये कल्लू भी मिलकर साजिश रची। साजिश रचने के बाद मोहम्मद सलमान को फ़ोन करके बुलाता है कहीं सुनसान जगह और बुलाकर वहीं पर ख़त्म कर देता है, चेहरे को बिगाड़ देता है ताकि कोई पहचान ना सके। और अपना आधार कार्ड, कुछ कार्ड होता है, अपना फ़ोन, मोबाइल फ़ोन भी सलमान के जेब में भर दिया ताकि पुलिस को पता चले ये कल्लू है और हमारा जो कर्ज़ है वो माफ़ हो जाएगा और पच्चीस लाख का बीमा भी मिल जाएगा। लेकिन बाद में किस तरह से कल्लू पकड़ा गया वो भी बताऊंगा। देखिए एक तरफ से शायद आप लोग भी बैंक से कर्ज लिए होंगे, लोन लिए होंगे, तो उसको ठीक से चुकाना है, लेकिन इसने घटिया कदम उठाया। बहरहाल मोहम्मद सलमान को ख़त्म कर दिया। पुलिस जब गई तब देखा कि आधार कार्ड में कल्लू नाम है, मोबाइल भी है, तो लाश को घर ले गई। पुलिस कल्लू के परिवार को सौंप दिया। परिवार वालों ने इंतज़ाम करने लगे जलाने के लिए। उसके बाद जलाने के लिए उस जगह ले भी गए। जलाने से ठीक पहले पता चल चुका कि आखिर मामला क्या है। कोई शिकायत नहीं कर रहा है, कोई एफआईआर पुलिस पर कोई सवाल नहीं खड़ा कर रहा है कि क्यों इस तरह हुआ, कोई शिकायत नहीं। पुलिस को शक होने लगा। गांव में पता किया, कुछ लोग बोल रहे थे ये कल्लू की लाश नहीं है, कल्लू का रंग थोड़ा काला था, ये थोड़ा गोरा है, इस तरह बातें चलने लगी। तो जलाने से पहले मौके पर पुलिस वहां पर पहुंच गई और लाश को जब्त कर लिया। जब्त करने के बाद कल्लू के परिवार वालों को दबाव डालकर पूछा कि आखिर मामला क्या है, ये लाश किसकी है। बहुत कोशिश करने के बाद जब वो लोग फंस गए, पकड़े गए चारों तरफ से, तब कबूल कर लिया कि मामला ऐसा है, इस तरह से ये कल्लू की लाश नहीं है, मोहम्मद सलमान की लाश है, इस तरह से हम लोगों ने साजिश रची। उसके बाद कल्लू की पत्नी, भाई और कल्लू को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। क्यों? Berozgari के कारण। लेकिन ये लड़की क्या कहती है कि बेरोज़गार है ही नहीं। और उससे पहले एक वीडियो वायरल हुई थी, इस वीडियो को भी देख लीजिए, मौका है देख लीजिए अभी।
मंदिर चाहिए, आगे बढ़ो, मंदिर चाहिए, आगे बढ़ो, सड़क नहीं चाहिए, रोटी नहीं चाहिए, मंदिर चाहिए।
दोस्तों ये लोग हमेशा क्यों इस तरह कहते हैं, ये लड़की इस तरह कहती है कि बेरोज़गार है ही नहीं, पता है क्योंकि ये लोग सिर्फ और सिर्फ गोदी मीडिया की न्यूज़ देखती है। अगर आप भी देखते हैं तो होशियार हो जाइए और गोदी मीडिया के सपोर्टरों तक ये वीडियो पहुंचाइए ताकि उनको भी पता चले कि Berozgari इस देश में है या नहीं है।